हलो दोस्तों, लास्ट लेक्चर जे विच्छ आपां दिशमलव दे दसमे ते सौमे पाग बारे गल किती सी, एककदी एक्जामपल आपा हजार में पाग दे भी गल किती सी, आज जा आपा उसे नू अगे चाल दे होए, कुछ को होर ताम से गल कर दे हैं, कुछ को होर क्रिया म पिन विच बदलना, सब तो पहलना पाठ, दिशमलव नू पिन विच बदलना, कि में आपां दिशमलव वाली संख्या नू पिन विच बदल सक दे हां, उदारन, 0.7, 6.3, 12.5, 6.25, 12.8, मैं थे कुछ कुछ कुदार न लिखी है, एस नू अपा पिन विच बदलना है, अपा कर चुकियां, अगर कोई वी संख्या तिन है, तब पिन विच आपका की कर दे सी, हार्दे विच अपने करने विच एक लगादन दे सी, सेम अपा इथे करांगे, 0.7 वटे एक, 6.3 वटे एक, 12.5 वटे एक, 6.25 वटे एक, 12.87 वटे एक, इस तो बाद, दशमलव तो बाद, एक आंक है, तब जिनने दशमलव आंक होंदेने, जिनने दशमलव आंक होंदे है, उन्या हारविच सिफरांदी गिंती होंदी है, एथे एक आंक है, मैंने उपरो दशमलव करता खतम, निचे एक, 0 लगाती, अगे 0 लिखांगे देखो, कोई फरक नहीं पहना, तब जिनने दशमलव तो बाद, एक आंक है, तब उपरो दशमलव खतम, निचे एक, 0. एथे, दशमलव तो बाद, एक आंक है, उपरो दशमलव खतम, निचे एक, 0, एथे देखो, दशमलव दे दो आंक ने, ता निचे दो 0, उपरो आपा की करता, दशमलव खतम करता, निचे आपा दो 0 लगाती है, सेम एथे, उपरो आपा दशमलव खतम करता, एथे दो आंक ने, ता आपने को किनिया 0 लागिया, दो 0 लागिया, तब बहुत उदार ना पा ले रहे हैं, हुन्दे को बना रहे हैं, 4.35, किमें लिखांगे, सब तो पहला वटे एक, दशमलव तो बाद दो आंक ने, उपरो दशमलव खतम किता, निचे दो 0, 5.67, किमें लिखांगे, 5.67 वटा एक, दशमलव तो बाद दो आंक ने, उपरो दशमलव खतम किता, निचे दो 0, 14.689, मानलो ए आगया, तब पहला कि लिखांगे, 14.689 वटे एक, हो ने थे, दशमलव तो बाद किनने आंक आगे, तिनन आंक आगे, ऊपरो दशमलव खतम, निचे अपने को ले, किन्या 0 जीरोज आगया, तिनन 0 जीरोज, तब जिनने उपर दशमलव अंक होनगे, उन्या अपाँ, जीरोज लगाद माँगे, तब ए हो गया, दशमलव नो, पिन वीचे बदलना, जिसनो अपर सिंपल पा अज़ कहने हैं वटे आज बदलना एसे था अगला कोश्चन है कर दिशमलब नू नियूंतम रूप चे लिखो कोश्चन सेम चल रहे है नियूंतम रूप केड़ा हुंदा है सरलतम रूप या मियारी रूप हुँँ एक एड़े हुँदे ने आप आओ तो आरे लेके चल दिया है जीरो पॉइंट चार ता कोश्चन है जीरो पॉइंट चार नू नियूंतम सरलतम या मियारी रूप चे बदलने है तब सब तो पहले है नो आप वटे अज बदलांगे जीरो पॉइंट चार वटा एक दशमलव तो बाद एक अंक उपर दशमलव खतम एक जीरो तब पिन्न अपने को ले हल करके चार वटा दास आ चुकी है तत्यानल देखो हुन सरलतम रूप दोनों केड़े पहाड़े ते वटे जान दे है दोनों दो ते वटे जान दे है दो दुनी चार दो पांजे दस हुन एहे दोनों किसे भी पहाड़े ते नहीं वटे जान दे ता अपना अंसर किना आ आ गया दो वटे पंच अगे देख देया एक तक ही लिखांगे पहला वटे आज एक पॉइंट पांज वटा एक दिशमलव तो बाद एक कांग है उप्रो दिशमलव खतम नीचे एक जीरो हुन आज दोने संख्यामा केडे पहाड़े ते वंडिया जान दिया है पांज ते पांज तीया पंदरा पांज दूनी दस ता हल किता हल करके अपने कुल किना आ गया तिन वटा दो और देखो दो पॉइंट तिन चार के में लिखिए दो पॉइंट तिन चार वटा एक दिशमलव तो बाद दो आंक ने उप्रो दिशमलव खतम किता निचे उनिया की इलागिया जिरोस हुन दोने जोटे अलिया संख्याम है एनू दो ते वंडिया 117 एनू दो ते वंडिया पंजा हुने नहीं वंडिया जान दा ता अपना आंसर किनना आ गया 117 वटे पंजा एदा एक तरिका हो रवी है मैं वह भी दाज़ दा इस कोश्चन दा अपने को ले है गया 2.40 एनू अपना की लिख सक्दे है पिछले लेक्चर दे कॉणिंग लिख रहे हैं मैं दो अते पॉइंट तिन चार दो प्लस एथे देखोते आंदार कला है इसनू क्योंकि दिशमलव सिरफ एथे है दिशमलव तो बाद दो आंक है ए हो गया ना ता उरे वटे यह पिन ने अपन सिरफ एनू हल करांगे दो प्लस दो दे पाढ़ दे बंड़े स्तारा दूनी चौन्ती पंजा दूना सौ ता एनू अपा मिश्रत पिन चलिख सकते हैं पिछले पाढ़ दे विच आपन डिटेल्ट किता होया है ता ए बन गया दो स्तारा वटे पंजा हल करके देखोंगे तो हड़ा अंसर की आओगा सेम आओगा फरक की बन गया ए होगी अनुचित पिन ओ होगी मिश्रत पिन कॉनसेप्ट ए कोई है अंसर ते कोई फरक नहीं पैंदा अपा एक उदारन हो ले रहे हैं हुना आपने को उदारन है 0.45 पहला एनुच पिन नच पदली है 0.45 वटे एक दिशमला वदे दो आंक ने दो जिरो आंस हुने दोनों केड़े पहड़ते वड़े जान दे आप 5 ते 9.45 वी पांजा सो ता अपना आंसर किन ना आगया 9 वटा वी अगे आगया 5.68 दोनों तरीके फेर ने पहला तरीका 5.68 वटा एक दिशमला वदे दो आंक ने उपरों दिशमला खतम निचे दो जिरो आंँ ता दो दे पहड़े ते वंड़े आ गया जदो आपना इनू दो दे पहड़े ते वंड़े आ दो आठ चार एनू दो ते वंड़े आ पांस दूनी दास जीरो दो बारा फेर देखो ये वंड़े जान दे ने एक चार दो पच्ची ता अपने को ले किनना अंसर आ गया एक सो ब्याली वटा पच्ची ते अगर आपा एस तरीके देना चलिये जे मैंनू मिश्रत पिन बनावा मिश्रत पिन दही सामनल चलिये देखो ए हो गया पांज अते पॉइंट छे याठ पॉइंट छे याठ ता मतलब पॉइंट छे याठ वटा एक वटा सो दो ते गया ते न चार दो ते गया पांज जिरो दो ते गया स्तारा दो ते गया पच्ची ता अपने को ले आ गया पांज प्लस स्तारा वटे पच्ची या पांज सही स्तारा वटा पच्ची ते चेक करके देखो एनू हल करके देखो ये दोने तुहाँ डेकी ने सेम पिन्ना ने फरकिया आपा गल किती सी एह अनुचित पिन्न है ते ओ आपने कोल केड़ी पिन्ना आगी ओ मिश्टत पिन्ना आगी आपने कोले हुन आपा उल्टा एथेद आपा दशमलव नू पिन इच बदले हुन पिन्ननू दशमलव विच बदलांगे पिन्ननू दशमलव रूप विच देखो हुन कोशन है आगया उल्टा हो गया कुछ कुदार ना पच्ची वटे दास साथ वटे दास अड़ताली वटे दास एक्सो तेई वटा सो पांसो स्तारा वटे सो पंद्रा वटे सो अपा कुछ कुदार ना लिखिये थे हुन जो इंट्रस्टिंग चीज देखोए थे उल्टा हो गया पिछले चापा की गाल लिखिती सी मैं पहले एक कोदी छोटी चाथा आना लिख रहे है दो पॉइंट तिन तब पहला आपा वटेच लिखते सी फिर उपर जिन्ने दिशमलव आंक ने उन्निया जीरुआ ताइदा मतलब एक क्लीर हो गया जिन्नी अपने कोले सिफ्रांदी गिंती है हर देविच जिन्नी हर विच उन्ने अपने कोले दिशमलव आंक होनगे जिन्नी सिफ्रांदी गिंती है हर देविच उन्ने अपने कोले की होनगे दिशमलव आंक होनगे एथे एक जिरो है तब एक दिशमलव आंक तब करना की है पिछो सज्जे हाथ तो एक आई दे आंक तो तब तुसी की करो संख्या लिखी सज्जे हाथ तो एक जिरो है एक आंक छटके उथे दिशमलव ला दो तब आपना की अंसर आ गया दो दिशमलव पंच एथे देख देया सथ एधर ली साइट हो मैं तीरदा निशान ताहीं लगा रहे है कि निया जिरो आने एक जिरो है तब पिछो एक आंक छटता तब एदे अगे पॉइंट आ गया हुने नूँ पॉइंट सथ भी लिख सकते है जा जिरो पॉइंट साथ आपने कन्यो अगे जिरो लगा सकते है सेम एथे देख देया एक जिरो है तब पिछो एक कांक छटता दिशमलव एथे आ गया ता किन्ना अंसर आ गया चार पॉइंट आठ एथे देखो एक सो तेई किन्ना जिरो आने थे दो ता एदर दो आँक छट दो एक टेक दो दो चटते ता दिशमलव किछ लगऊगा एथे लगऊगा ता किन्ना अंसर आ गया एक पॉइंट दो तिन एदर पांसो स्तारा ओमेदा ओमी लिख्या अधर लिख्या तो दो जिरो जने एक टेक दो आँक छटते ता अपने दिशमलव एथे लगऊगा ता किन्ना अंसर आ गया पांच पॉइंट एक साथ पंद्रा ओमेदा ओमे दो जिरो जने दो दो जिरो चटते एक त एक दो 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 चटतिया ता पॉइंट एदे अगए आ गया या इसनों आपा की लिख सकते है क्योंकि पॉइंट देगे कोई भी संख्या नहीं हैगी ता उरे आपा जिरो भी लिख सकते है ता पॉइंट एक पांजवी आंसर हो सकते है जिरो पॉइंट एक पांजवी चेहत्तर वटा सो चेहत्तर ओमेदाओमे एदर ली साइट तो किन्या जिरो आने दो जिरो आने ताद दो आंक छड़ते अदो ने छड़े गए अपने कोल पॉइंट एथे आ गया या आप आई नो किये लिख सकते हैं जिरो पॉइंट साथ चार आप बड़ा इंट्रेस्टिंग आ गया अपने कोले उरे पंज है एदर ली साइट तो देखिए उरे सिफरा किन्या ने दो प्रंतु आंक किन्या एक ताफिर आपक की करांगे सिफरा दो चाहिदी है तो आंक भी दो चाहिदे है ता एदर लो एक कांक आपक आप देखने लिख लांगे अपने कनियों आपने 0 लगा मांगे क्योंकि अगर आ लिखोंगे यह तब 5 हो गया 5 जिते पंजाज बहुत फरक है पर 5 नूँ आपने 0 पंज लिख सकते हैं अग्गे लिखन देना कोई फरक नहीं पेंदा तब पिछो हुन दो अंक छड़े तब पॉइंट एथे आगया तब इनू आपप पॉइंट 0 पंज या 0.05 लिख सकते हैं कुछ अग्जम्पला मैं होर लिख रहे हैं दिया तिन वटा 100 तिन दो अंक ने एकार्या एक आपने कनियों तब आपने को लिखना आगया 0.03 या 0.03 अगर मैं लिखां पांजय वटे हजार ता कि मैं होगा एथे आपने को ले तिन दिशम्पला वग ने तिन जिरुआ ने तब एदा मतलब आपनो तिन आंक चाहिए दिया है एक दो तिन तिन आंक तो 0 लाकी जा एक जिरुआ आप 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 देकर नहीं होगे ला लाँगे ता ए हो गया 0.005 फुना आ गया पहला आपा संख्या लिखी एदर लिसाइट हो दो जिरुज़ है दो आंक चाहटे ता अंसर आ गया एकवंज़ा पुआइट छे सथ ता जिड़ा एता अपा कम किता है जित्थे अपने को ले हर है ओ दास है सो है हजार है या दास हजार हो सकते है मतलब जिरुआला परंतु अगर आपने को ले आ आ गया तिन्न बटा दो आ आ गया हुन के में करांगे तै इस तू करन दे दो तरिक्के दे एक तरिक्का क्योंकि आपानू पता है दशमलव दे लई हार दे विच दास सो हजार चाहिद है याता आपा एह जी संख्या लबबांगे आपा देखो पिन्ना दे विच तुल्ल पिन्ना वारे गाले किती होई है जित्थे आपा तुल्ल पिन्न बना अंदली उपर ते निच्छे आइशा ते हार नू एक फिक्स संख्यानल गुना कर दन्या या वांड कर दन्या सेम चीज एथे है उरे दो है आपा नू दास चाहिद है तक दो दा पहाड़ा पड़ो दास तक दो पांजे दास एक तरिक्का दा की है आपा की किता निच्छे दास बना आंदे लई पांजे नाल गुना करती तिन्य पांजे पंद्रा दो पांजे दास हुन देखो एक जीरो पिछो एक कांग छाड़ता तक किन्या अंसर आ गया एक पॉइंट पांच अगर मैं एथे आ रहे हैं उरे पांजे आपानू दास चाहिद है तक किन्या नाल गुना करांगे पांजे दूनी दास दो नाल गुना करांगे तब ए हो गया साथ दूनी चौदा पांजे दूनी दास चौदा एक जीरो पिछो एक कांग छड़ता एथे आ गया दिशमलव तब जड़ा अपना अंसर आ गया ओ आ गया एक पॉइंट चार ते दूज़ा तरीका की है वंड़ अपनों वंड़ साले नू करनी आंदी है तिन्य वटा दो हर बार अंशंतर यहीं हुंदा ना हर बार अंशंतर दो एकम दो हुन तक तुसी सिरफ एथे कर दियारे से एथो तक तुसी कम किते है एक गल मैं दसूँगा अपन जो दो संख्या पर ना ली दा इकाई सिस्टम दी गल करती सी मैं उदार ना ली आसी जिवें 400 थे ता मैं की कहा सी अपन पिछे पॉइंट लगा सक्दे है लगा सक्दे है न ते पॉइंट तो बाद अपन जिन्या मर्जी जिरुआ लगा दिये एदी कीमत थे कोई फरक नहीं पैंदा तुसी कोई विक संख्या लिख लो जदो ओदे पिछे पॉइंट वाद जिरुआ लिख दोंगे न ता एहे अते एदे विच्च कोई फरक नहीं पैंदा सेम चीज हुना आप एथे करांगे आपकी करांगे अपने करनियों एथे पॉइंट एक जिरु ले लिए आज जिरु आगी निच्चे ताब पॉइंट आली जिरु निच्चे पॉइंट आगया उपर दो पांजे दास खतम तक किन्न आगया हाल लकार के देखो एक पॉइंट पांच सेम एथे हर बाहर आँशंदर पांजे कम पांच साथ चो पांज उकटाए दो पॉइंट जिरू आँ निच्चे उतार लिया तैदा मतलब पॉइंट आलिया पज जिरू निच्चे उतार ली पांजे चौका वी देखो एक पॉइंट चार तब दोनों त्रिक्चे तो हर्डेकोल है गे ने तुसी डिरेक्टर तुल्ल पे निबना के भी हल कर सकते हो तुसी एसनों वंडनाल भी हल कर सकते हो और अग्जाम्पल्स ले रहे हैं आपा नौ वटे चार आ गया की करिए चार दे पहाडे ते दस नहीं आन्दा पर सौ आन्दा है उन्हें तो नहीं याद रखना पहूँगा पच्ची थे जदो आपा चार दी पच्ची नाल गुना करांगे ता सौ आउगा याता है इन्हों ये याद रखो देखो ता फिर इत्थे की बन गया निच्चे दो जिरु हैं पिछो दो आंक छड़े आ आंसर आगया दो पउइंट पच्ची ते वंड़ दा की फाइदा हो जो हर आईश चार दुनी अठ पॉइंट जदो पॉइंट उत्तर गया जिरू मैं खोड़ तरीका दा आजा एक लाइन मार लो ताकि आप आप पॉइंट दा सिस्टम शुरू करते है जिते पॉइंट आ गया पॉइंट जीरो निच्चे चार दुनी अठ दास चो आठ कट आए दो फेड जीरो जीरो निच्चे पांचो का भी ताक किन्ना अंसर आ गया दो पॉइंट पच्ची की लग जाना है पॉइंट लग जाना है देखो आंसर किन्ना आ गया दो पॉइंट पच्ची मैं एक उदारन होर लेकर चल रहे हैं उदारन है पंद्रा वटे चार याता की करिये अपनू याद रखिये के आप आए दी पच्ची लग जुना करनी है पंद्रा दी पच्ची लग जुना किती तिन सो पच्चतर पच्ची चौका सौ दो जिरो जने पिछो दो आंक छड़े किन्ना अंसर आ गया तिन पॉइंट साथ पंच या आपा की करांगे वांड करांगे हर बार अंदर चार तीए बारा तिन उरे आपा पॉइंट लाके जिरो ला ली ते जो आज इनो निच्चे उत्र गी एदा मतलब एथे आपा की लगा था पॉइंट सत चौका अठाई दो बाजगे ता अपने करने एक जिरो होर लगा ली चार पांजा ता हल लकर के किन आ गया तिन पॉइंट पचेतर ता इस तरीके देन आल आपा इनन संख्यामा नू दिशमलों विच बदल सक देया चाहे तो हड़ी कताब चो वण डाला नहीं हैगा पर सिरफ एक नौलेज देन दे लई मैं की किता है अपने नू वण ड़च बदले है हुना अपजरी गल करांगे इस तो बात तुलना दिशमलों वांदी तुलना करना मतलब केड़या संख्या छोटी है केड़ी संख्या वड़ी है कुछ कुदा आरना लेके चाल दिया पहली उदा आरन 0.10 या 1.2 next 0.5 या 0.4 next 1.2 तिन जा 12.3 next 0.56 जा 0.05 next 0.6 जा 0.61 मैं उड़े कुछ कुदार न लिखी है आपो स्टार्टिंग्स गल के तीसी पिछले लेक्चरा देवेच्छे के तुसी सब्तों पहले दिशमलों देखने हैं तो सिद्धा वदियत्री का दाज़ा दिशमलों आ रहे हैं एक छोटी जी मैं लाइन मारती हैं तो सब्तों पहला दिशमलों दा खब्बा पासा सिरफ यह देखने हैं सब्तों पहला उरे जीरो उरे एक आ छोटा है आ वड़ा है बस क्लियर हो गया ता एक पॉइंट दो वड़ी है अप आ उरे गल का रहे हैं केड़ी संख्या वड़ी है सब्तों पहला दिशमलों देखो मैं एक लाइन मारती छोटी दानेदार लाइन मारती ताकि क्लियर होजे थो नो खब्बा ते सज्जा पासा ओदा सब्तों पहला खब्बा पासा देखने हैं तुसी जीरो ते एक ते केड़ा वड़ी है एक वड़ है, तो आपने को लिएक पॉइंट दो वड़ दी है, एथे देखो, आ रहा दिशंबलब, जीरो जीरो, ए दोने ब्राबर है, जदो खबे पासे देखेगे, दोने ब्राबर होगे, फिर सज्जे पासे, शुरू करो, उद्दू बाद, एथे पांच, एथे चार, केड़ा वड़ा हो गया, आ वड़ा हो गया, ताइदा मतलब, एथे 0.5 वड़ी है, इन आजा कम है, दिश्अलव, दिश्अलव, उद्द्दू रेए 1, एथे 12, केड़ी वड़ी होगी, पिर 12.3 वड़ी है, उठे देखेएं, दिश्अलव, एथे 0, एथे 0 ठीक हो गया, हुन एदा पहला आंक फिर एदा पहला आंक एथे पांज एथे जिरो है तब पांज वटा हो गया 0.56 वड़ी है एथे देखो आ रहे है दिशंबलव आ रहे है दिशंबलव 0-0 ओदूबर पहला आंक 6-6 उरे कुछ नहीं हैगा जो तो कुछ भी नहीं हुनदा किनना हुन एदा है जीरो हुन एथे जीरो है एथे एक है केड़ा वड़ा हो गया 0.6 तसिद्धा ना सिस्टम है सब तो पहले दिशंबलव ते फोकस करो एक लाइन में तो मारती दिशंबलव नो क्लियर करन दे लिए और दुबाद ओदा खबा पासा अगर खबा पासा छोटा वड़ा हो गया ठीक है अगर वो बराबर आ गया फिर आपा सज्जे पासे दा पहला आंक फिर दुज्जा आंक एस तरतीब ते नाला पाचाल देया देखो हून आ गया आ संख्या आगी दो आ संख्या आगी मैं उरे तिनुदा आ लेके चल लेया आ रहा दिशंबलव मैं एक लाइन मारती खबा पासा बराबर सज्जेदा पहला आंक बराबर दुज्जा आंक साथ ते दो ता केड़ा वड़ा हो गया आ वड़ा हो गया ता 0.07 संख्या की यह वड़ी है दिशंबलव ते लाइन खबा पासा खबा पासा पहला आंक पहला आंक दूसरा आंक दूसरा आंक ता आपने कुल की हो गया 0.56 एथे देखो दिशंबलव किथे गया? है नहीं? की करांगे? अगर संख्या दे उच्छे दिशंबलव नहीं हुनदा मैं पिछे गाल करके है टैसी ता किथे हुनदा है? पिछे हुनदा है बी केरफुल अगर संख्या दे विच दिशमलव नहीं हुनदा तो उन्हों आपा पिछे लिख सकते हैं हुन एदे अगे कुछ नहीं तो जीरो एथे दो है एथे जीरो है तो केड़ा वड़ा हो गया दो पॉइंट जीरो वड़ा बिल्कुल सिंपल जा सिस्टम है अपा की किता अपा दिशमलव ते एक लाइन मारी समझा आंदे लई ताकि गल्ती ना होए उद्दुवाल अपा की करना है सब तो पहला पहला आंग खबा पासा फिर सज्जे पासे तो पहला आंग एक पॉइंट दो जा एक पॉइंट दो तिन आर या दिशमलव खबा एक खबा एक ठेक सज्जे पासे तो पहला दो फिर दो एथे कुछ नहीं हैगा तकी करांगे एथे जीरो एथे किनने तिन तकेड़ा वड़ा हो गया आवड़ा हो गया एक पॉइंट दो तिन वड़ी है एक पॉइंट छे लाइन मारी एक एक ठीक छे छे ठीक उरे कुछ भी नहीं हैगा जीरो जीरो ठीक एदा मतलब दोनों की ने बराबर हन कोई भी छोटी नहीं हैगी कोई भी वड़ी नहीं हैगी 0.09 जा एक हाँ जी एश चो केड़ी वड़ी है सब तो पहला आपक की गल करनी है दिशमलव बार बार मैं एकों गलते फोकस कर रहे है दिशमलव एथे हैं नहीं पिछे लगा के 0 अग्य जान दी लोड़ी नहीं आ रहे है 0 आ रहे है 1 केड़ा वड़ा हो गया आ वड़ा हो गया ता इदा मतलब संख्या इक वड़ी है ता देखो बड़ी असानी दे नाल आपका इस दे कर सक देया ता दोस्तों एस ही आपने को ले दिशमलव दा अगला फेस उनू पिन नच बदलना पिन उनू दिशमलव बदलना अते ओस दी तुलना करना थैंक यू